दोस्तों, मेरे चैनल Shikha's Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं उस वीडियो को।
दोस्तों, आज मैं आपको मटर को किस तरह से हम फ्रीज़ में स्टोर करें ये बताने वाली हूँ, जिससे हमारे मटर पूरे साल भर तक के अच्छे रहें। तो आप मेरे ये हाथ में देख रहे हैं, ये पेंसिल मटर है दोस्तों। पेंसिल मटर थोड़ी सी लंबी रहती है और इसके दाने भी मोटे होते हैं।
सब्सक्राइब करें Shikha's Kitchen चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए।
तो जब भी हमें स्टोर करना है तो पेंसिल मटर लें। तो इस मटर में से जो एक दो मुझे ख़राब मटर लग रही हैं उन्हें मैं अलग कर रही हूँ। मैं उनके दाने नहीं निकालूंगी। एक भी दाना यदि ख़राब रहेगा तो हमारी जो स्टोर की हुई मटर है उसके ख़राब होने का डर रहेगा। तो इस तरह से मैंने सभी अच्छी क्वालिटी की मटर ली है, पेंसिल मटर ली है। आपको बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। इसमें दाने की संख्या भी ज़्यादा होती है और दाने भी मोटे और बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। तो इस तरह से सबसे पहले तो हमें मटर को छीलना है और जो ख़राब मटर है, जिसके दाने ख़राब हैं, उन्हें अलग कर लेना है। दोस्तों, हमें इन्हें उबाल के रखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ मैंने सादे पॉलीथीन लिए हैं, आप देख रहे हैं। आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में ये पॉलीथीन आसानी से मिल जाएंगे, या आपको ये जिप लॉक वाले पॉलीथीन मिल जाएं तब तो ये बहुत ही अच्छे होते हैं। ये भी बहुत आसानी से आपको किसी भी शॉप में मिल जाएंगे। तो इस तरह मैंने मटर छील ली है और सभी मैंने अच्छे दाने ही लिए हैं। कुछ मुझे दाने ख़राब लगे जो थोड़े छोटे-छोटे थे, उन्हें मैंने कटोरी में निकाल दिया, जिसकी मैं अभी सब्ज़ी बना लूँगी। और जो टूटे हुए दाने हैं उन्हें भी मैंने अलग कर लिया है कटोरी में। तो जितने भी मटर आपको स्टोर करना है दोस्तों, उन्हें आप निकाल कर पहले रख लें और इस तरह की हमें जिप लॉक थैली लेना है। मैंने यहाँ पर जो ये जिप लॉक बैग लिया है दोस्तों, वो छोटा लिया है, छोटे साइज़ का लिया है, ताकि जब भी हम मटर निकालें तो एक बार में एक थैली का यूज़ करें। आप सोचेंगे कि हम बहुत बड़ी थैली ले लें और उसमें से थोड़ा-थोड़ा निकालते रहें, तो इससे उस बड़ी थैली में बहुत ज़्यादा एयर जाती है और जितनी हवा जाएगी उतनी जल्दी हमारी मटर ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से मैंने छोटे-छोटे से पॉलीथीन के बैग लिए हैं, जिन्हें मैं पूरा भर रही हूँ ऊपर तक के, और मैंने इस बैग में से बिल्कुल भी एयर निकाल दी है, क्योंकि मटर में जितनी ज़्यादा एयर लगेगी, हवा लगेगी, उतनी जल्दी उसके ख़राब होने का डर रहता है। और यदि आपको जिप लॉक, अ, बैग नहीं मिलता है तो आप सादे पॉलीथीन में भी भर सकते हैं। मैं वो तरीका भी आपके साथ शेयर करूंगी। ये मैंने जिप लॉक बैग लिया है, ये बहुत बड़े साइज़ का है, ये मैं आपको बताने के लिए ले रही हूँ दोस्तों। इतने बड़े साइज़ का तो आप देखिए, जब मैं इसे बंद करूँगी तो इसमें इतने हिस्से में पूरे हवा भरी रहेगी और जितने हिस्से में हवा भरेगी उसमें आइस जम जाएगी। जितनी ज़्यादा बर्फ़ जमेगी उतनी जल्दी मटर के ख़राब होने का डर है। तो इस तरह से पहले मैं अगर बड़ा बैग लेते हैं तो उसकी एयर निकालें, जैसे मैंने आपको निकाल के दिखाया है। अब आप देखिए बैग बिल्कुल छोटा सा हो गया, पूरी हवा निकल चुकी है। इस तरह से पहले फोल्ड करें जो एक्स्ट्रा पोर्शन है पॉलीथीन का, फिर आप इसे लॉक लगाएं। अब आपने दोस्तों देखा अब इसमें अगर हम मटर इस ढंग से रखेंगे तो मटर में बिल्कुल भी हवा नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा बर्फ़ नहीं जमेगी और हमारी मटर बिल्कुल अच्छी रहने वाली है। तो कोशिश करें कि छोटा पॉलीथीन लें, यदि बड़ा मिलता है तो जिस तरीके से मैंने बताया वैसा करें। और यदि जिप लॉक बैग नहीं है तो मैंने सादा पॉलीथीन लिया, बिल्कुल साफ़ पॉलीथीन लें, हो सके तो नया पॉलीथीन लें, आप किसी सब्ज़ी का यूज़ किया हुआ पॉलीथीन ना लें। तो मैंने ये ग्रॉसरी शॉप से सादा पॉलीथीन है मेरे पास जो बहुत आसानी से मिलता है, ये लिया है। और पूरी मटर जितनी इसमें आई मैंने अंदर तक के इसे भर के इसके अंदर की एयर जो है वो निकाल दी है और नॉट लगा दी है। और नॉट लगाने के बाद एक रबर बैंड से और भी इसे मैं टाइट कर दे रही हूँ ताकि बिल्कुल भी इसके अंदर हवा ना जाने पाए। तो आप दोनों तीनों तरीके से मटर को प्रिजर्व कर सकते हैं। सादी पॉलीथीन में भी रखना है तो आप इस तरह से रखें, गठान लगा के रखें और पॉलीथीन के अंदर की एयर निकाल दें। या सबसे अच्छा तरीका छोटे-छोटे पॉलीथीन बैग में रखें और जितनी ज़रूरत है आप उतनी मटर ले सकते हैं। एक बार में करीब करीब हमें एक पॉलीथीन बैग की ज़रूरत पड़ जाती है। तो आपने देखा मैंने चार से पाँच पॉलीथीन तैयार कर ली है और सभी पॉलीथीन के अंदर की हवा मैंने अलग कर दी है, जिससे कि मेरी मटर ख़राब ना होने पाए। तो इस तरह से भी आप रख सकते हैं दोस्तों। वैसे भी हमें दो तीन किलो से ज़्यादा मटर नहीं रखना चाहिए क्योंकि हमारे फ्रीज़र में भी उतनी जगह नहीं होती है। हाँ तो दोस्तों, क्योंकि हम फ्रीज़र में गर्मी के मौसम में आइसक्रीम रखते हैं, बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, हमें आइस भी रखना पड़ता है। आप मेरा ये फ्रीज़र देख रहे हैं, गर्मी के मौसम में तो पूरा फुल हो जाता है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा मात्रा में मटर नहीं रखती हूँ। ये मेरे पिछले साल की मटर है दोस्तों, इसे भी मैं अभी आपको निकाल के दिखा रही हूँ। पिछले साल एक साल हो गया है दोस्तों, फिर भी मेरी मटर बिल्कुल अच्छी है। तो मैं आपको अभी निकाल कर दिखाती हूँ इस मटर को। तो इस तरह से मैंने पॉलीथीन बैग रख दिया, आप चाहे तो किसी डब्बे में भर के भी रख सकते हैं। एक साल के बाद भी मेरी ये हरी मटर ख़राब नहीं हुई है। इसमें मैंने इस तरह की जिप लॉक वाली थैली ली थी। अब आप देखिए इस मटर में पूरी आइस जम चुकी है। तो इसमें से मुझे जब चाहिए होता है एक कटोरी या दो कटोरी, मैं तेज़ी से इसे निकालती हूँ और तुरंत ही इसका लॉक लगा के इस पॉलीथीन की एयर निकाल कर इसे वापस फ्रीज़र में रख देती हूँ, नहीं तो मटर ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी मटर को स्टोर करिए और बहुत ज़्यादा स्टोर ना करें। दो से तीन किलो मटर आप आसानी से साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं।
यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए, मेरा टॉपिक पसंद आए, तो आपको मेरे वीडियो को देना है लाइक और मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब।